आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मटर पनीर की सबजी जो आज तक का सबसे असान रेस्पी है और स्वाधिश्ट इतना कि आप लोग उंगलिया चाड़ते रह जाएंगे तो चलिए रेस्पी को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पनीर को ऐसे पीसेस में कट कर लिया है चोटे चोटे आप अपने अकोडी बड़ा चोटा कर सकते हैं यहाँ पर मैंने गैसान करके 100 ग्राम के करीब तेल डाल दिया है तेल जब अच्छे से धुआ आने लगा था तभी मैंने पनीर के पीसेस को तेल क फ्राइ कर लिया है आप देख सकते हैं मेरा पनीर अच्छे से हो गया है अब मैं इसको निकाल लेती हूं किसी प्लेट में आज तक का सबसे आसान रेश्पी बता रही हूं इसमें मैंने नहीं दही का यूज किया है और नहीं कोई मसाला डाला हुआ है लेकिन जब आप एक इस तरीके से मटर पनीर बना लेंगे तो यकीन मानिए सारे तरीके भूल जाएंगे यहां पर देखिए सारे पनीर को मैंने फ्राइक प्लेट में निकाल लिया है सेम ओयल में मैंने एक चमच खाड़ा जीरा डाला हुआ है साथ ही दो हरी मिर्ची को 20 से चीरा लागा कर डाल लिया है 8-10 लहसन की कलिया 6-7 काजू और 1-1.5 इंच अधरक इसको पेश्ट बना लेते हैं तो यहां पर देखिए प्याज एकदम नरम हो गया है इसको गोल्डन भी नहीं करना है नरम हो जाए तो काजू लहसन अधरक को पीस कर मैंने इसमें डाल दिया है और इसको एओ तो जाले यहां अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब डालेंगे डालेंगे राई मसाला एक चमच भर के हल्दी पाऊडर और एक चमच धनिया पाऊडर एक जायेगा काली मी पाऊडर और और लाल मीर्च पाऊडर्र मैने दो चमच डाला हुआ है आप अपने रुहाई फ्लेम पर भूनेंगे यह मटर पनीर की सब्जी इतना बनाने में असान है खाने में उतना ही टेश्टी होता है इसे बैचलर भी बहुत ही असानी से बना सकते हैं तो यहां पर देखिए मसाले को मैंने लगभग 50% भून लिया है अब मैं इसमें एड़ करूंगी हरे मतर तो हरे में मैंने 100 ग्राम एड़ किये हैं और मसाले को अच्छे तरीके से मतर के साफ भूनेंगे ता कि मतर भी कुक हो जाए औरहें हमारा मसाला सब्राइब भूनने के बाद मसाला इज़ हो ज़िए मैं गाला हुआए ठीक और कि छालनें की जरिसे ओर खूंद के तरुक्ता के साथे हुआARAं और गर्म पीमरक मासाल नहीं है तो पनीर कोनें और सब्समाइन लिइंख सकते हैं इन सबी जीजएंऑ को अच्छी तरीके से mix करके भूनेंगे flame को medium to high कर लेंगे ताकि मसाला अच्छे से भुना जाए और जब यह सब भुना जाए तो पनीर को आड़ करके सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से भूनलेंगे जैसे कि मैं हमेसा ही कहती हूं कि मसाला जितना ही अच्छे तरीके से बुनाएगा उतना ही जबरदस्त टेस्ट आएगा तो मैं इसी तरीके से मेडियम टू हाइफ लेम पर सभी को भून कर इसमें एक कटोरी पानी आड़ कर दूंगी क्योंकि मटर पनीर का ग्रेवी थोड़ा ठीक रहता है तभी उसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है उसके बाद धक के दो से तीन मिनट मेडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे दो से तीन मिनट कुक करने के बाद मैंने फ्लेम को आफ कर दिया था और यहां पर हमारा सुपर टेस्टी मटर पनीर की सबजी बनके रेडी है फ् खर वाची बाद बड़ा खीज झाल झाल झाल